हेलो फ्रेंड, आज हम सीखेंगे कुछ colors के बारे में। ग्राफिक डिज़ाइनिंग में हमेशा से एक ट्रबल क्रिएट करता है कलर का कंसेप्ट। बहुत किसी को इजी समझ में आता है और किसी किसी को दिक्कत होता है। तो चलिए थोड़ा बहुत इसका कंसेप्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे बिगनर लेवल में। तो सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि जो भी colors होते हैं, सपोज यहाँ पे आप स्विच है, इस अ, अभी मैंने एक आई, आई ड्रॉपर ले लिया है, आई ड्रॉपर टूल, और इस साइड है हमारे पास कुछ स्वैचेस हैं colors के पहले से अपने CorelDRAW में। तो यहाँ पर जब आप जाओगे आई ड्रॉपर से या फिर सिंपली जाओगे तो यहाँ देखोगे कि सी एम वाई के खुल के आया, मतलब ये सी एम वाई के है और ये वाला है आर जी बी। ठीक इसके सामने वाला कलर कुछ अलग ढंग से आ रहा है, कुछ पॉप होकर के R G B, red green blue, जो कि हमारे प्रिंटिंग के काम में नहीं बल्कि हमारे कुछ स्क्रीन्स में जो शो करते हैं, ऐसी ग्राफिक्स जो हमारी स्क्रीन्स में शो होगा वो हम लोग R G B colour mode में क्रिएट करते हैं। अभी हम लोग कुछ यूँ ही आर जी बी और सी एम वाई के का कॉन्सेप्ट में colors कुछ देखेंगे। तो कुछ हम लोग क्या करते हैं ना कि कुछ छोटा-छोटा स्वैचेस बना लेते हैं एंड इस पर हम लोग और भी आगे डिस्कशन करेंगे। इस तरीके से हमने, आ, स्वैचेस बनाया है और इसका यूज़ करेंगे थोड़ा देर में। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं colors को आरजीबी में। आ, हमारे कुछ नए अच्छे टूल्स हैं हमारे ऑनलाइन में, जैसे कि एडोबी colors का colours dot Adobe dot com में हमारे पास यहाँ पे एक चीज़ मिलता है, एक Color Wheel, और ये एक बेस्ट चीज़ है। अगर आप कुछ colors बनाना चाहते हो और आप, आपके पास कुछ बेस है, कोई कलर है और उसके अकॉर्डिंग आप Color Wheel में कोई कलर बनाना चाहते हो और आप चाहते हो कि उससे रिलेटेड और भी कलर मिले जो आप यूज़ करोगे अपने डिज़ाइन में, तो यहाँ पे आप बेस्ट है आपके लिए। और यहाँ अलग-अलग सेटिंग्स आप, आ, देख सकते हो। तो सबसे पहले तो मैं अपने, आ, टेस्ट के लिए, टेस्ट पर्पस के लिए मैं एक कलर को यहाँ पे उस Color Wheel में, आ, डालने वाला हूँ। तो मेरा ये कलर है और अगर मैं इसको एफ अलेवन करके जाऊँ तो, ओ, तो यहाँ पे ओके, यहाँ पे हमें एक हेक्स कोड मिला है, ये वाला। ओके, सिंपली हेक्स कोड मैं कॉपी कर रहा हूँ। सपोज मैं सोचता हूँ कि ये कलर, ये कलर जो है, ये कलर मेरा बेस कलर होगा, तो मुझे इससे रिलेटेड कलर चाहिए। अगर मुझे पास हेक्स कलर है, हेक्स कलर निकाल लिया हमने और उसको जब मैं यहाँ पर बेस कलर यहाँ पर जो बीच में जो मैं यहाँ पर टाइप कर दूंगा तो, और उसके बाद जब हम एंटर कर देंगे ना, तो हमें इससे रिलेटेड कुछ और भी colors मिल गए हैं जो मैं डिज़ाइन पर यूज़ कर सकता हूँ। तो ये एक अच्छा टूल है। तो ये एनालॉगस स्टाइल से हमें मिला है। हमारे पास और भी अलग-अलग है, जैसे मोनोक्रोमेटिक चाहिए तो मोनोक्रोमेटिक में सिंपली एक ही लाइन में हमें एक अलग शेड मिल जाता है सभी colors का, मोनोक्रोमेटिक शेड्स।
तो अभी यहाँ पे आरजीबी मोड है, एचएसबी हो सकता है आपके मोड और हो सकता है लैब। तो आरजीबी ही रहने देते हैं। और मोनोक्रोमेटिक के बाद आता है ट्रायड। ट्रायड भी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमें मिल रहा है colors. और आप इस Color Wheel को एडजस्ट भी कर सकते हो, बाद में आप घुमा सकते हो। अंदर की ओर जाओगे तो थोड़ा लाइट शेड मिलेगा और बाहर की ओर जाओगे तो थोड़ा डार्क शेड, बिल्कुल इस तरह का डार्क शेड मिलेगा। और यहाँ पे आपको अलग अलग है, मतलब एक ब्लैक का मिल रहा है एंड एक ये ये पता नहीं यार, ये तो मैंने कभी देखा ही नहीं था। तो अलग अलग है, आपको कस्टम शेड्स बना सकते हो। और शेड्स हैं यहाँ पे और यहाँ कंपाउंड है। ओके, ये क्या है? और एक अलग अलग है, आप ट्राई करना। लेकिन यहाँ पे जितना भी आपको मिलने वाला है ना, सब के सब R G B, R G B. लेकिन आपको सी एम वाई के में करना है तो थोड़ा आपको यहाँ पे तो नहीं मिल रहा है कोई ऑप्शन। हमने ढूंढा यहाँ पे कि सी एम वाई के मिले मुझे, लेकिन मुझे नहीं मिला। तो लास्टली मैंने सी एम वाई के के लिए आ, अपने CorelDRAW में भी अपना Color Wheel होता है। जैसे सपोज मैं इस बॉक्स को सेलेक्ट करता हूँ, अगर आप शिफ्ट के साथ एफ इलेवन दबाते हो तो सिंपली एक Color Wheel खुल के आएगा और सिर्फ ये इस वाले ऑप्शन में आ जाओगे। शिफ्ट नहीं दबाओगे तो फाउंटेन फिल में आओगे। तो देख लो, और एक बार मैं ट्राई करता हूँ बिना शिफ्ट का, तो आप पहुंच जाओगे फाउंटेन फिल वाले सेक्शन में, इस वाले सेक्शन में। अगर शिफ्ट के साथ आ, क्लिक करोगे तो इस वाले सेक्शन में आओगे। तो मैं कैंसिल करता हूँ फिर से और शिफ्ट के साथ <laughs> एफ इलेवन। तो ये था शॉर्टकट की, दो बार तीन बार मैंने रिपीट कर दिया। अब भी यहाँ पे हमारे पास एक कलर का फुल एक वो आ गया है व्हील। मैंने अपना कंप्लीमेंट्री कलर में रखा है, यहाँ देख लो ह्यूज में मैंने कंप्लीमेंट्री कंप्लीमेंट वाला में रखा हुआ है। आपको अलग-अलग यहाँ पर तीन कलर का सेट चाहिए, तीन कलर चाहिए, या फिर आपको ट्रायंगल कुछ इस तरीके से चाहिए। और एक ट्रायंगल वन है जिसमें कि एक तो दूर रहेगा, बाद बाकी आ, इस तरीके से नज़दीक होगा। सपोज येलो है और येलो का एक सेट दे देगा और उसी का अपोजिट वाला कलर है, इसी का अपोजिट है एंड उसका एक सेट निकाल दिया। और सपोज इसको मैं जहाँ जहाँ ले जाऊँगा उसका अलग अलग शेड निकाल कर देगा। तो इस तरीके से आप Color Wheel का यूज कर सकते हो।
Color Wheel से रेक्टेंगल में चार मिल जाएगा और पेंटागन में आपको पाँच कलर का मिलेगा। और यह डार्क होता जा रहा है, आप इस वेरिएशन को चेंज कर सकते हो। यहाँ आप चाहते हो अगर लाइटर चाहिए मुझे तो लाइटर मिलेगा उससे, मतलब जो भी कलर है उससे लाइट colors मिलना चालू हो जाएगा। और वार्मर में जाओगे तो कुछ वार्म कलर मिलना चालू हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे अच्छा है, यहाँ पे बहुत बेहतरीन से, मतलब बहुत अच्छा से इसने Color Wheel इनका है आपके CorelDRAW में, तो आप इसका यूज़ कर सकते हो, अच्छा है यहाँ पे। तो आ, मैं कम्प्लीमेंट में रहता हूँ, मैक्सिमम मुझे टू टू कलर से मेरा काम चल जाता है, और जब मुझे और भी एक्स्ट्रा colors चाहिए होते तो मैं खुद से बनाता हूँ। तो चलो यहाँ पे मुझे इस तरीके से कलर मिल जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आ, मैं ये कर सकता हूँ, जैसे डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट जो है ये ओके करता हूँ फिलहाल। जो भी कलर हम यूज़ करते हैं ना डॉक्यूमेंट में आ जाता है, डॉक्यूमेंट colors यहाँ दिखाता है। ये स्वैच है आपका डॉक्यूमेंट कलर का। तो अभी हमें और भी colors ऐड करते जाना है, बल्कि यहाँ नहीं लेकिन यहाँ पे। तो हम शिफ्ट के साथ F11 press करेंगे और फिर हमारा डायलॉग बॉक्स खुल के आएगा। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे ना कि अलग-अलग colors बना लेते हैं। जैसे कि एक हमने आ, येलो में बनाया, अभी एक और मैं यू करते हुए कुछ आ, इस कलर पे जाता हूँ और थोड़ा डार्क में जाता हूँ। ओके, इस कलर को मैं क्रिएट करता हूँ और ऐड टू पैलेट करता हूँ। तो इस बार कहीं फील नहीं हुआ, यहाँ भी फील हुआ या नहीं, यहाँ पे मुझे मिल गया। और उसी का ठीक अपोजिट कलर मैं ये भी ऐड टू पैलेट कर रहा हूँ। और यहाँ पे और भी आ, अगर मुझे और भी colors चाहिए तो और भी colors मैं यहाँ से आ, बना सकता हूँ। जैसे ये कलर, ये कलर भी ठीक है, तो इसको मैं ऐड टू पैलेट कर रहा हूँ। ओके ओके, कौन सा हुआ ऐड टू पैलेट, ये हो गया है। मुझे ये वाला करना है, ऐड टू पैलेट, ये हो गया। तो इस तरीके से आप अलग-अलग colors को ऐड टू पैलेट कर सकते हो। और अगर उनके अलग-अलग शेड्स चाहिए तो आप बना सकते हो। जैसे सपोज इसमें हूँ और इसका मुझे डार्कर शेड चाहिए, या डार्कर शेड नहीं हो करके मुझे वार्मर शेड चाहिए तो वार्मर शेड में जा सकते हो, या वार्मर शेड नहीं जा करके लेस सेचुरेशन चाहिए तो इस तरीके से सेचुरेशन को कम करके इस तरीके से ये कलर आप ऐड टू पैलेट करो। तो यहाँ पर दो दो कलर मिल गया एक जैसा। तो जब आप ओके कर लेते हो, आप इनमें से जो भी बेस्ट बेस्ट कलर है जो आप यूज़ करोगे आपको लग रहा है तो उनको आप अपने स्वैच में ऐड कर लो एंड आप उन्हें इन फ्यूचर आगे डिज़ाइंस में या काम में ले सकते हो। तो ये कलर तो नहीं ठीक है, लेकिन ये कलर थोड़ा ठीक है। तो इस तरीके से मैंने कई सारे <laughs> सी एम वाई के है, ये सब के सब हमारे सी एम वाई के हैं और इसके मैं और भी मिक्स करके colors बना सकता हूँ। सपोज मुझे इन दोनों के बीच का कलर चाहिए तो वो कैसे बनाऊंगा। तो अगर मुझे इन दोनों ही कलर को आ, मिक्स करना है तो सबसे पहले एक बॉक्स लूँगा और फिर और फिर मैं इस पर फाउंटेन फिल करूँगा ग्रेडियंट से कुछ इस तरीके से। और यहाँ वाला कलर जो है इस बॉक्स में जो मैं कलर डालें डालूंगा वो डालूंगा ये वाला है ना, ओके शायद यही वाला है, ओके नहीं ये वाला है, हाँ। और यहाँ पे आ, मैं कलर डालूंगा ये वाला, तभी मुझे दिख नहीं रहा था इसीलिए नहीं क्लिक कर पाया। अब मुझे मिल गया है इन दोनों के बीच का कलर। अब मैं इन दोनों का कलर का जो मिक्सर कलर आने वाला है ये कलर यहाँ पे, वो मैं निकाल सकता हूँ। अब मैं बीच में क्लिक करूँगा यहाँ पे एंड उसको यहाँ फिल कर दूंगा। तो यहाँ जो ये जो कलर है इन दोनों का मिक्सर है। अगर मुझे मुझे चाहिए इसका और इसका मिक्सचर, इस दोनों का मिक्सचर करना है तो मुझे कुछ यहाँ पे कुछ अभी एक यहाँ रख देता हूँ, इसका रिजल्ट यहाँ दे देता हूँ। ओके, अभी मैं यहाँ पर इन दोनों को मिक्सचर करने के लिए जी प्रेस करने के बाद यहाँ से ये कलर लिया और फिर यहाँ पर ये वाला कलर ले लिया। तो हमें मिल गया इन दोनों के बीच में यहाँ वाला कलर। तो ये वाला कलर को हम कलर पिकर से उठा लेंगे, आई ड्रॉपर से उठा लेंगे। ठीक बीच में जो कलर बना है ये वाला कलर है हमारा, मतलब इन दोनों को मिक्स करने के बाद हमारा ये कलर बन जाएगा। तो आ, हमारे पास कुछ अगर बेसिक कलर हो जैसे कि सी एम वाई के हमारा जो मेन कलर है, अगर उन colors को आप मिला मिला करके बनाना चाहोगे कुछ इस तरह का ट्रिक से, तो बहुत सारा colors आप बना सकते हो, बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट, इतना ज़्यादा ह्यूज अमाउंट कि मतलब आप सोच नहीं सकते हो, बहुत ज़्यादा colors आप बना सकते हो और उनके अलग अलग शेड निकाल सकते हो। तो इस तरीके से आप अपना खुद का कलर स्वैच बना करके उसे यूज़ में ले सकते हो। दोस्तों मुझे लगता है कि आपको ये colors का कंसेप्ट समझ में आ गया है। colors में मैं फिर से बता दूं कि colors जब आप सेटअप करते हो तो आपको आ, यहाँ पर आ, ये अलग अलग मॉडल है, अलग अलग तरीका है जहाँ से आप अलग अलग colors का पिकअप कर सकते हो, ले सकते हो। सपोज अभी मुझे यहाँ पर जो कलर लेना है वो Color Wheel से नहीं लेना है, लेकिन मुझे कोई इमेज से लेना है, तो आप उन्हें ले सकते हो। सपोज मैं फ़िलहाल यहाँ से ले रहा हूँ और जब मैं यहाँ से ले लेता हूँ तो अभी देखोगे आप, अभी मैं यहाँ से लेता हूँ एंड हमने लिया, जैसे ही लिया ये वाला कलर, तो उनका अपोजिट कलर हमें मिल गया यहाँ पे। तो इस तरीके से colors आप निकाल सकते हो, बेहतरीन colors आप बना सकते हो अपने CorelDRAW में। दोस्तों अगर आपको ये कलर का सीरीज़ पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को। हम अगला वीडियो ला रहे हैं, एक बिजनेस कार्ड बना रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो हमारा बिजनेस कार्ड वाला ज़रूर देखें।